Jeevan Aur Mrityu Ka Saamna Karna, मोह के बंधन और जिम्मेदारी।
प्रश्न तीन सौ सत्तावन। क्या हम अपने परिवार और यार दोस्तों के साथ प्यार करते हुए भी सदगुरु से प्यार कर सकते हैं?
अगर आप सेंट मैथ्यू की वार्ता पढ़ें तो आप देखेंगी कि हजरत ईसा ने हमारे सांसारिक संबंधों जैसे कि माता-पिता, बीवी बच्चों और यार दोस्तों के साथ हमारे रिश्ते के बारे में साफ-साफ समझाया है। उन्होंने कहा है कि मैं दुनिया में अमन कायम करने के लिए नहीं आया, मैं तो तलवार लेकर आया हूं। यह मत समझना कि मैं दुनिया को तुम्हारे रहने लायक एक बेहतर जगह बनाने आया हूं। मैं तो शब्द की तलवार लेकर आया हूं, ताकि इस दुनिया में जिसके साथ भी तुम्हारा मोह का बंधन है उन्हें काटकर तुम्हें परमपिता परमात्मा के पास ले जाऊं। वे कहते हैं कि मैं इसलिए आया हूं कि पिता का अपने पुत्र से, पत्नी का अपने पति से और माता का अपने बेटे से मोह ना रहे। जब तक हमारे आपस के मोह के बंधन नहीं टूट जाते, तब तक हम कभी परमात्मा के पास वापस नहीं पहुंच सकते, क्योंकि ये बंधन हमें हमेशा दुनिया की ओर खींचते रहते हैं। फिर भी यह मोह तभी दूर हो सकता है जब हम किसी ऊंची लज्जत के साथ जुड़ जाते हैं। तब हम अपने दुनियावी रिश्तों से निर्लेप हो जाएंगे। हजरत ईसा कहते हैं, अगर तुम्हारा अपने बच्चों या इस दुनिया के रिश्ते नातों के साथ मुझसे ज्यादा लगाव है तो तुम मेरे लायक नहीं हो। मेरे लायक होने का मतलब है कि परमात्मा के साथ एक रूप हो जाने के काबिल होना, और अगर तुम परमात्मा के साथ एक रूप होना चाहते हो तो तुम्हें मुझसे प्यार करना होगा। तुम्हें अपने दुनियावी संबंधों से लगाव नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इनका मोह तुम्हें वापस दुनिया में खींचता है। मैं उस परमपिता में समा चुका हूं। मेरे जरिए तुम भी परमात्मा का रूप बन सकते हो। इसके बाद हजरत ईसा दुनिया के रिश्ते नातों के बारे में समझाते हैं। किसी ने उनसे कहा, आपकी माता और आपका भाई आपके पीछे खड़े हैं, शायद आपसे बात करना चाहते हैं। हजरत ईसा ने जवाब दिया, कौन है मेरी माता, कौन है मेरा भाई, कौन है मेरी बहन? जो मेरे परमपिता की रजा में रहता है वही मेरा भाई है, वही मेरी बहन और वही मेरी माता है। दुनिया के रिश्ते नाते मेरे लिए नहीं हैं। यह सब तो कर्मों के भुगतान का लेखा है। कर्मों के मुताबिक हमें एक दूसरे के लिए कुछ जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं और हमें उन्हें निभाना है।
असल में हमें एक दूसरे के लिए नहीं बनाया गया है, हम तो सिर्फ परमपिता परमात्मा के लिए बने हैं। ठीक उसी तरह जैसे किसी स्टेज पर हर कलाकार को अपना अपना रोल अदा करना होता है, कोई हीरो का रोल निभाता है, कोई हीरोइन का और कोई विलेन का। जब वे अपना अपना रोल अदा करके स्टेज से नीचे उतर जाते हैं तो उनका आपसी रिश्ता खत्म हो जाता है। अब वे पति और पत्नी नहीं रहते और ना ही कोई विलेन और हीरो रहता है। इसी तरह संत समझाते हैं कि यह संसार भी एक बहुत बड़ी स्टेज है और हम सबको एक अपना खास रोल मिला है जिसे हमने इस स्टेज पर अदा करना है। अपना रोल निभाते हुए हमें एक दूसरे के मोह में इतना ज्यादा नहीं फंस जाना चाहिए कि हम यही भूल जाएं कि यह सिर्फ हमारा रोल है जो हमें दुनिया के स्टेज पर अदा करने के लिए दिया गया है और एक दिन हमने इस स्टेज को छोड़कर चले जाना है। हम एक दूसरे के मोह में इस हद तक फंस जाते हैं कि हम भूल ही जाते हैं कि हम सिर्फ रोल निभा रहे हैं और यही मोह हमें खींचकर बार बार इस दुनिया में ले आता है। यही कारण है कि हजरत ईसा कहते हैं कि तुम्हारे घर के लोग ही तुम्हारे दुश्मन हैं। वे बहुत कठोर शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। वे कहते हैं कि ये घर के लोग तुम्हारे शुभचिंतक नहीं हैं, ये तुम्हारे दुश्मन हैं, क्योंकि ये तुम्हें बार बार अपने पास वापस यहीं खींच लाते हैं। वे आपको अपने मोह में जकड़ लेते हैं। वे आपको अपने मोह जाल में इस तरह उलझा देते हैं कि आपको परमपिता परमात्मा के बारे में सोचने की फुर्सत ही नहीं मिलती। तुम चाहे इनकी खातिर कितनी ही कुर्बानियां क्यों ना देते रहो, ये कभी तुम्हारे नहीं बनते। परमात्मा ही जाने कि अपने पिछले जन्मों में हमारे कितने बेटे बेटियां हुए हैं और कितनी बार हमने पति पत्नी माता का रोल निभाया है। जब हम पिछले उन सब रिश्तों को भूल चुके हैं तो निश्चित है कि इस दुनिया में हम आज जिनके मोह और प्यार में फंसे हुए हैं उनको भी याद नहीं रख पाएंगे। इस प्रकार हजरत ईसा के कहने का मतलब यही है कि हर एक संत महात्मा का मकसद हमें एक दूसरे के मोह से छुड़ाकर परमात्मा के साथ जोड़ना होता है। इसीलिए वे तलवार लेकर आते हैं ताकि आपसी मोह में बांधने वाली हमारी रस्सियों को काट सके।
मनुष्य जन्म पाने का मुख्य कारण यही है कि हम अपने अंदर परमेश्वर से मिलाप कर लें, वापस जाकर परमात्मा में समा जाएँ। अगर हम इस मकसद को अपने सामने रखें तो कुदरती तौर पर अपने आप को हम अंतर में शब्द के साथ जोड़ लेंगे और वह शब्द अपने आप हमें एक दूसरे के मोह से छुड़ाकर परमेश्वर के साथ एक रूप कर लेगा।
प्रश्न तीन सौ अट्ठावन। हम अपनी ज़िंदगी इस ढंग से कैसे गुजार सकते हैं कि एक दूसरे के साथ रिश्ता भी निभाते जाएँ और एक दूसरे के मोह में भी ना फंसें?
देखिए, समाज में हमारे कुछ फर्ज और जिम्मेदारियाँ होती हैं। दूसरे लोगों के प्रति, अपने देश के प्रति, अपनी कौम के प्रति और अपने परिवार के प्रति हमारी कुछ जिम्मेदारियाँ होती हैं। हमें उन जिम्मेदारियों को फर्ज समझकर निभाना है। हमें उन जिम्मेदारियों से भागना नहीं है। लेकिन मुख्य रूप से हमारा ध्यान परमपिता की ओर, मालिक की ओर होना चाहिए। केवल प्यार ही हमारे अंदर वैराग्य पैदा करेगा। जब हम अंतर में किसी ऊँची चीज के साथ जुड़ जाते हैं तो हमारा मोह अपने आप इस रचना से छूट जाता है। तब हम सिर्फ कर्तव्य के नाते अपनी जिम्मेदारियाँ, अपने फर्ज निभाने के लिए ही लोगों से मेलजोल रखेंगे। मिसाल के तौर पर एक मैनेजर और मालिक दोनों दफ्तर में आते हैं, लेकिन उनके नजरिए में फर्क होता है। मैनेजर को लाभ हानि की बहुत चिंता नहीं होती, लेकिन मालिक को हर चीज की चिंता होती है। मैनेजर आठ या नौ घंटे सच्चाई और ईमानदारी से काम करता है, उसे बस इसी से मतलब होता है, उसे दिल का दौरा नहीं पड़ता। लेकिन मालिक के साथ ऐसा हो जाता है। इसी तरह हमें भी यही सोचना चाहिए कि इस रचना में हमारा कुछ भी नहीं है। हर चीज परमपिता परमात्मा की है और हमें बस कुछ खास जिम्मेदारियाँ और फर्ज सौंपे गए हैं जिनको हमने निभाना है। इसलिए जहाँ तक फर्ज की बात है, हमें अपने सभी फर्ज और जिम्मेदारियाँ सच्चाई और ईमानदारी के साथ निभाने हैं। हम सब स्टेज के कलाकार हैं, लेकिन एक कलाकार हमेशा यह जानता है कि वह अभिनय कर रहा है। वह यह भी जानता है कि जो रोल वह निभा रहा है उसमें कोई सच्चाई नहीं है। स्टेज पर प्यार के दृश्य भी दर्शाए जाते हैं, बहुत से लड़ाई झगड़े भी दिखाए जाते हैं, लेकिन कलाकार के दिल में ना प्यार होता है ना नफरत।
वह केवल अभिनय करता है। उसे वही रोल दिया गया है और वह अपना रोल बड़ी कुशलता से निभा रहा है। यहाँ तक कि आप उसकी आँखों में आँसू भी देखते हैं, उसकी आँखों में मुस्कुराहट भी देखते हैं, लेकिन वह सिर्फ अभिनय ही कर रहा होता है। उसे पता है कि उसका किसी से कोई रिश्ता नहीं है, कोई सच में मरा नहीं है और उसे किसी भी चीज से वंचित नहीं किया जाएगा। जब वह स्टेज छोड़ देता है, उसका किसी से कोई रिश्ता नहीं रहता। यही नजरिया हमें भी अपनाना है। एक पुत्र, पिता, पति, मित्र और नागरिक होने के नाते अपने अपने कर्मों के मुताबिक हमारी कुछ जिम्मेदारियाँ होती हैं, जिन्हें हमें अपना फर्ज समझकर निभाना पड़ता है। लेकिन हमें इस प्रकार अभिनय करते हुए इनके साथ इतना नहीं जुड़ जाना चाहिए कि हम यह भूल जाएँ कि यह सिर्फ अभिनय है। हमारी मुश्किल तब शुरू होती है जब हम उस रोल को असली समझने लग जाते हैं जिसे हम निभा रहे हैं। रेलगाड़ी में हमारी मुलाकात कई यात्रियों, कई हमसफर मुसाफिरों से होती है। अगर कुछ मुसाफिर खुश मिजाज हैं तो हमारा सफर बड़े मजे से कट जाता है, लेकिन जब हमारा स्टेशन आ जाता है तब हम बस अलविदा कहकर उतर जाते हैं। आप कभी उनसे इतना मोह नहीं करते कि आप गाड़ी से उतरना ही भूल जाएँ और अपने हमसफर मुसाफिर के पास ही बैठे रह जाएँ। ना ही वह आपके साथ प्लेटफॉर्म पर उतर जाता है। लेकिन जो भी हो, आपका सफर तो बहुत सुखद रहा। किसी होटल में भी ऐसा ही होता है। बहुत से मेहमान आते हैं और उनके साथ आप कितना मजा करते हैं। और फिर समुद्री जहाज में सफर करते हुए भी कई देशों के बहुत से लोग मिल जाते हैं। आप उनसे मिलते हैं, नाचते गाते हैं और खुश होते हैं। लेकिन जैसे ही आप जहाज से नीचे उतरते हैं, आप उन्हें भूल जाते हैं। हमें ऐसा ही नजरिया अपनाना है और ऐसा नजरिया भजन सिमरन की सहायता से अपने आप ही विकसित होने लगता है।
प्रश्न तीन सौ उनसठ। ऐसा क्यों है कि जिनके साथ हमारा लगाव है, जैसे कि हमारे माता-पिता और प्रियजन आदि, उनके प्रति हम प्यार, वफादारी और फर्ज महसूस करते हैं?
जब तक आप रेलगाड़ी में सफर कर रहे हैं, आपको एक दूसरे से हमदर्दी और विनम्रता से पेश आना चाहिए तथा एक दूसरे की सहायता करते हुए खुशी से समय बिताना चाहिए। मैं यह नहीं कहता कि आप अपना मुँह लटकाए रखें और किसी से मेलजोल ना रखें।
लेकिन आपको यह नहीं भूलना चाहिए कि आपको अपनी मंजिल पर उतर जाना है। आप हमेशा उस माहौल में नहीं रह सकते। आप लोग अलग अलग होटलों में जाते हैं, बड़े प्रेम प्यार से समय बिताते हैं साथ साथ बैठकर खाना खाते हैं, स्विमिंग पूल पर जाते हैं। आप इतने सारे लोगों से मिलते हैं और आनंद से समय बिताते हैं। लेकिन जब आपकी उड़ान का समय होता है तो आप सबको छोड़कर चले जाते हैं। आप जानते हैं कि आप यहाँ हमेशा के लिए नहीं रह सकते। हमारा स्थायी संबंध केवल परमात्मा के साथ है। हम उसके हैं और वह हमारा है। हम अपने माता पिता के आभारी हैं। उन्होंने हमें जन्म दिया है, पाल पोसकर बड़ा किया है। हमें अपना फ़र्ज़ निभाना है, अपनी जिम्मेदारियाँ, अपने फ़र्ज़ पूरे करने हैं। संतमत हमें उन जिम्मेदारियों से भागने के लिए नहीं कहता, लेकिन हमें भूलना नहीं चाहिए कि ये सब कर्मों के कारण लेन देन के रिश्ते हैं। वे हमेशा के लिए नहीं रहेंगे। हमें उनको छोड़ना पड़ेगा और उनको हमें छोड़ना पड़ेगा।
प्रश्न 360 महाराज जी, हमारे जैसे ग्रुप के लोग जो संसार के विभिन्न भागों से आकर यहाँ इकट्ठे हुए हैं, क्या आपके विचार में इसका कारण हमारे पूर्व जन्मों के कर्मों के आपसी संबंध है?
यह ठीक है। जब आप एक रेलगाड़ी में इकट्ठे सफ़र कर रहे होते हैं, अगर आपको एक अच्छा साथी मिल जाता है तो आपका सफ़र बहुत अच्छा कटता है। लेकिन आप अपने साथी से इतना ज़्यादा जान पहचान या लगाव नहीं बढ़ाते कि जब आपकी मंजिल आ जाए तो आप वहाँ उतरना ही भूल जाएँ। सफ़र में अच्छा साथ मिलना सुखद होता है, लेकिन इतना भी अच्छा नहीं कि आप अपने स्टेशन पर उतरना ही भूल जाएँ। हमें अपनी मंजिल को हमेशा अपने सामने रखने की कोशिश करनी चाहिए। उस यात्रा में हम हम सफ़र हैं। हर एक ने अलग अलग स्टेशन पर उतरना है। हर एक की मंजिल अलग है और जुदा होने का समय भी अलग है। ऐसे में एक दूसरे से इतना अधिक मोह नहीं होना चाहिए कि जब हम एक दूसरे से अलग हों तो रोना चिल्लाना शुरू कर दें या फिर यह भूल जाएँ कि हमें एक दूसरे से जुदा होना है। चाहे हमारे साथी कितने भी अच्छे हों, लेकिन जब उन्हें छोड़कर जाने का वक्त आ जाता है तो हमें जाना ही पड़ता है। यह संसार एक पुल की तरह है। इस पर कभी अपना घर ना बनाएँ, बस इसके ऊपर से होकर गुजर जाएँ। इस संसार में हमारे कर्मों के कारण बने रिश्तों पर भी यही बात लागू होती है।
हमें एक दूसरे के मोह में इतना नहीं उलझना है कि हम अपनी असली मंजिल को ही भूल जाएँ।
प्रश्न तीन सौ इकसठ। महाराज जी, हमें उपदेश दिया जाता है कि हमें इस संसार की हर चीज़ से मोह छोड़ देना है। कई बार ऐसी स्थिति आती है जब हमें महसूस होता है कि हमारे नए संबंध बन रहे हैं। हमारी बुद्धि हमें सतर्क करती है कि वे संबंध हमें नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि शायद ये हमारे हित में ना हो। हम कैसे जान सकते हैं कि ये हमारे भाग्य में है या हमें इनसे बचना चाहिए?
हमें यह कभी नहीं सोचना चाहिए कि हमारे ये सारे लगाव हमारे कर्मों के कारण हैं, चाहे ये बंधन अच्छे और श्रेष्ठ क्यों ना हो, बंधन तो बंधन ही है। हमें कभी यह छानबीन करने की भी कोशिश नहीं करनी चाहिए कि यह मेरे भाग्य में है या मैं कोई नया रिश्ता बना रहा हूँ। हमें इन सब की छानबीन करने की कोशिश कभी नहीं करनी चाहिए। हमें सिर्फ भजन सिमरन को वक्त देना चाहिए। ऐसे में सभी रिश्ते धीरे-धीरे छूटते जाते हैं, चाहे वे पुराने हों या नए हों या फिर जैसे भी हों। उनसे छुटकारा पाने का एकमात्र तरीका भजन सिमरन ही है। आप किसी बेहतर चीज से नाता जोड़ लें, तब ये बंधन अपने आप छूटने लगते हैं। वरना अगर आप यह कहकर उन्हें सही ठहराना शुरू कर दें कि यह मेरे भाग्य में है, इसलिए मैं इस संबंध से बच नहीं सकता, मुझे इसका आनंद ले लेना चाहिए, मुझे बाकी सब संबंधों से बचना चाहिए जो मेरे भाग्य में नहीं है, तो आप सिर्फ अपने आप को धोखा दे रहे हैं।
प्रश्न तीन सौ बासठ। महाराज जी, हम उन लोगों की भावनाओं का ख्याल कैसे रख सकते हैं जो ये महसूस करने लगे हैं कि हम उनसे दूर होते जा रहे हैं और अब हम उनसे प्यार नहीं करते?
हम अपनी जिम्मेदारियों और मोह में फर्क नहीं समझ पाते। एक पत्नी, माता, बहन या जिस भी रिश्ते से मालिक ने हमें जोड़ा है, उस रिश्ते से जुड़ी जिम्मेदारियों को हमें मोह समझने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। जिन जिम्मेदारियों को हमने स्वीकार किया है, उनमें और मोह के बंधनों में बहुत फर्क है। हमें अपनी जिम्मेदारियों को निष्काम भाव से निभाना चाहिए, तब आपको कोई परेशान नहीं करेगा। लोगों को इसी बात से सरोकार होता है कि हम उनके प्रति अपनी जिम्मेदारियों को पूरी तरह निभा रहे हैं या नहीं।
उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं होता कि हमारा उनके प्रति मोह है या नहीं। यह सिर्फ कहने की बात है कि मैं तुम्हें प्यार करता हूं, इसलिए मैं तुमसे यह उम्मीद करता हूं। दरअसल ये हमारी अपनी जरूरतें हैं जिनको हम एक दूसरे से पूरी करने की कोशिश करते हैं और फिर इसे प्यार का नाम दे देते हैं। असल में यही जिम्मेदारियां या फर्ज हमें इस दुनिया में निभाने होते हैं। अगर हम भजन सिमरन को वक्त देते हैं तो हम इन जिम्मेदारियों को बेहतर ढंग से निभा पाएंगे और अपने आप को उनसे निर्लिप्त रखने में भी कामयाब हो जाएंगे।
प्रश्न तीन सौ तिरसठ। क्या परमात्मा से प्रेम करने का यह मतलब है कि हमें अपने पति, पत्नी, भाई, माता आदि के साथ प्रेम न रहे? क्या परमात्मा से प्रेम करने का मतलब इनसे दूर हो जाना है?
मोह और जिम्मेदारी में फर्क है। एक पत्नी का पति के प्रति कुछ फर्ज होता है, पति का भी पत्नी के प्रति कुछ फर्ज, कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। फिर भी हो सकता है कि उन्हें एक दूसरे से मोह ना हो। अगर सचमुच इतना मोह या लगाव होता तो अमेरिका में एक भी तलाक ना होता। जिसे पति पत्नी का प्रेम कहा जाता है वह सिर्फ अपने साथ किया जाने वाला धोखा है। वे समझते हैं कि उन्हें एक दूसरे से प्यार है, लेकिन ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि उन्हें लगता है कि वे एक दूसरे से नफरत करने लगते हैं। तब वह प्यार कहाँ चला जाता है? ये मोह केवल कर्मों के लेन देन के संबंध हैं। कुछ जिम्मेदारियां पूरी करनी होती हैं जिनके मुताबिक ही हमें एक रोल निभाना होता है, चाहे वह पति, पत्नी, बच्चे या किसी और रिश्ते के रूप में निभाएं। हम यह महसूस करने की कोशिश करते हैं कि हमें आपस में बहुत लगाव है, लेकिन हमारा दिल जानता है कि असल में हमें कोई लगाव नहीं है। अगर सचमुच इतना प्यार होता तो हम अपनी माता, बहन और पिता को भूलकर किसी दूसरे से कभी प्यार नहीं कर सकते थे। हमारा माता पिता के साथ कितना प्यार होता है, पर जब हम किसी दूसरे के प्यार में बंध जाते हैं तो समय पाकर हम माता पिता को भी भूल जाते हैं। तब वह प्यार कहाँ चला जाता है? प्यार का मतलब है प्रियतम के सिवाय सारे संसार को भूल जाना। पर हमारा प्रेम तो रोज अपना रंग बदलता रहता है। आज किसी से है तो कल किसी और से, आज यहां है तो कल वहां।
सच्चाई तो यह है कि हमें किसी से प्यार नहीं होता, इसलिए हमें दुनिया में केवल अपने फर्ज पर ध्यान देना है और पत्नी या पति, पिता या पुत्र या नागरिक होने के नाते अपने फर्ज पूरे करने हैं। पर हमें इनके मोह में नहीं फंसना चाहिए, ना ही हमारे ऊपर इनका कोई असर होना चाहिए। मिसाल के तौर पर एक शादीशुदा लड़की जब अपने माता-पिता के घर आती है, अपने भाइयों और बहनों से मिलती है, वहां उसे माता-पिता का लाड प्यार मिलता है और वह भी उनके साथ प्रेम से रहती है, घर का कामकाज भी करती है, फिर भी उसका प्रेम मीलों दूर बैठे अपने पति से होता है। उसका मन वहां नहीं होता जहां वह खुद होती है, उसका मन कहीं और ही होता है। हमें भी इस दुनिया में ऐसे ही रहना चाहिए। दुनिया में रहना है, अपने फर्ज पूरे करने हैं, फिर भी हमारा दिल वहां होना चाहिए जहां हमारा असली रिश्ता है। अगर एक मक्खी शहद की कटोरी के किनारे बैठती है तो वह शहद का स्वाद भी ले लेती है और सूखे परों से उड़ भी जाती है। लेकिन अगर वह कटोरी के बीच में बैठती है तो ना वह शहद का स्वाद ले सकती है और ना ही खुद को उसमें से बाहर निकाल सकती है और आखिर वह मर जाती है। अगर हम पूरे मन से, हृदय से अपना ध्यान उस मालिक में लगाए रखें तो हम सारे संसार का आनंद ले सकते हैं, और अगर हम उसे भूल जाते हैं तो यह सारा संसार हमारे लिए दुखदाई हो जाता है, क्योंकि तब हम दाता को भूलकर उसकी दी हुई चीजों से ही प्यार करने लगते हैं। हम उस देने वाले के शुक्रगुजार तो होते नहीं, बल्कि जो कुछ वह हमें देता है उसी में मग्न हो जाते हैं। उसकी दात से भी हम तभी सुख प्राप्त कर सकते हैं अगर हम उस दाता के शुक्रगुजार हों। इसके विपरीत जो कुछ उसने दिया है उससे तो हम प्यार करने लगते हैं, पर उस देने वाले को भूल जाते हैं। इसलिए हमें केवल उस मालिक से प्रेम करना चाहिए, किसी और से नहीं। उस स्थिति में हम उसी तरह इस संसार का आनंद ले सकते हैं जिस तरह शहद की मक्खी शहद के किनारे बैठकर उसका रस भी ले लेती है और सूखे परों से उड़ भी जाती है।
प्रश्न तीन सौ चौंसठ, कोई व्यक्ति दूसरों के लिए किस हद तक जिम्मेदार होता है? मिसाल के तौर पर एक पति या पिता अपनी पत्नी या बच्चे के मानसिक रोग के लिए कहाँ तक जिम्मेदार है? जिन लोगों के साथ वह रहता है उनके रोग के लिए क्या वह कर्मों की वजह से जिम्मेदार होता है?
आपको पति, पुत्र, दोस्त और रिश्तेदार के तौर पर सिर्फ अपना फर्ज निभाना चाहिए और अपने रिश्ते को ध्यान में रखते हुए जहां तक हो सके दूसरे की सहायता करनी चाहिए, पर अपने मन पर बोझ नहीं लेना चाहिए। अपने अपने कर्मों का फल हर एक को भोगना है। ना तो आप किसी दूसरे के लिए जिम्मेदार हैं, ना ही वह आपके लिए जिम्मेदार है। हम में से हर एक अपने लिए ही जिम्मेदार है। एक दूसरे से अपने रिश्ते के मुताबिक ही हमारी एक दूसरे के प्रति जिम्मेदारी भी है। बात तो जिम्मेदारी निभाने की है। मालिक ने जिस भी रूप में हमें इस संसार में भेजा है, चाहे पति या पत्नी के रूप में, बहन या भाई या फिर किसी रिश्तेदार या दोस्त के रूप में, उसी के मुताबिक हमें अपने फर्ज निभाने चाहिए। लेकिन हमें उनके मोह में नहीं फंसना चाहिए, क्योंकि आखिर में हमें भजन सिमरन और शब्द के अभ्यास द्वारा उनके मोह से बाहर निकलना है। हमें उनके मोह में नहीं फंसना है। जब आप उनसे मोह छोड़ देंगे तो चाहे उन्हें कोई शारीरिक या मानसिक रोग है या नहीं, आप पर इसका कोई असर नहीं होगा। उन्हें अपने कर्मों का फल खुद ही भोगना है। इसका यह मतलब नहीं कि इंसान होने के नाते आप अपना फर्ज पूरा ना करें। आपको चाहिए कि जहां तक हो सके उनकी पूरी पूरी सहायता करें। आपको उनकी सहायता जरूर करनी चाहिए, लेकिन आपको उनके मोह में नहीं फंसना चाहिए।
प्रश्न तीन सौ पैंसठ। महाराज जी, क्या आप बता सकते हैं कि हम मोह में फंसे बिना अपने परिवार, यार दोस्तों आदि से कैसे प्यार करें? हम उनसे मोह किए बिना प्यार कैसे कर सकते हैं?
जब हम सबसे प्यार करते हैं तो हमें किसी से मोह नहीं होता। सबसे प्यार करने का मतलब है परम शक्ति से प्यार करना, जो कुछ खास लोगों या किसी खास इंसान या प्राणी के अंदर निवास नहीं करती, बल्कि हर एक प्राणी में मौजूद है। जब हम किसी एक इंसान से प्यार करते हैं तो हमें अपनी कमजोरियों को यह कहकर सही ठहराने की कोशिश नहीं करनी चाहिए कि हम परमात्मा की रचना से प्यार कर रहे हैं। मैं आपको एक सूफी फकीर के जीवन वृतांत में से एक छोटी सी घटना सुनाता हूं। एक बार वे किसी गली में से गुजर रहे थे और उनके कुछ शिष्य भी उसके पीछे पीछे आ रहे थे।
वे हमेशा परमात्मा की भक्ति और प्यार में मस्त रहता था। जब वे सब वहाँ से जा रहे थे तो गली में से एक नर्तकी मस्ती से नाचती हुई उनकी ओर आई। फकीर ने उसे चूम कर कहा, वाह, खुदा कितना खूबसूरत है। क्योंकि गुरु ने उसे चूमा था, उसके शिष्यों ने भी उसे चूमकर कहा, वाह, खुदा कितना खूबसूरत है। गुरु ने यह देख लिया। जब वह कुछ आगे गया तो उसने एक लोहार को लोहे के एक दहकते हुए टुकड़े को हथौड़े से पीटते हुए देखा। गुरु ने लोहे के लाल सुर्ख टुकड़े को चूमकर कहा, वाह, खुदा कितना खूबसूरत है। लेकिन शिष्य आगे नहीं बढ़े। तब फकीर ने उनसे पूछा, अब तुम्हारा खुदा का प्रेम कहाँ है? कभी-कभी हम सिर्फ़ अपनी कमजोरियों को सही साबित करने के लिए कह देते हैं कि हम किसी व्यक्ति से नहीं, उसमें मौजूद परमात्मा से प्यार कर रहे हैं। सभी को नाम या शब्द से ही प्यार करना चाहिए, क्योंकि शब्द या नाम का प्यार ही हमें मालिक के साथ जोड़ सकता है।
प्रश्न तीन सौ छियासठ। महाराज जी, जब तक हमें परमात्मा से प्यार नहीं हो जाता, क्या हमारा अपने परिवार और यार दोस्तों के साथ बिना मोह के प्रेम करना संभव है?
संभव का तो कोई सवाल ही नहीं है। हमें इसलिए उनसे मोह है क्योंकि हमें मालिक से प्यार नहीं है। लेकिन हमें अपनी सारी जिम्मेदारियाँ भी पूरी करनी है। हमें अपना फ़र्ज़ निभाना है। हमारा रवैया इस तरह का होना चाहिए कि हम हर तरह से उनकी सहायता करें। ज़िंदगी के हर मोड़ पर अपने फ़र्ज़ पूरे करने की कोशिश करें। यह सिर्फ़ आपकी पत्नी और बच्चों पर ही नहीं, बल्कि हर किसी पर लागू होता है। आपको एक अच्छा नागरिक, अच्छा दोस्त, अच्छा भाई, अच्छा पिता और अच्छा पति बनना है। हर एक के प्रति दया और प्रेम की भावना रखते हुए समाज के लिए सहायक बनना है। इसका मतलब यह नहीं है कि आप उनके मोह में बंधे हुए हैं। दिल में हमदर्दी होना और मोह रखना दोनों एक दूसरे से अलग भाव हैं। अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और देखते हैं कि एक कुत्ता किसी कार से कुचला गया है तो आप फ़ौरन अपनी गाड़ी रोक लेते हैं। कुत्ते को ऐसी दयनीय हालत में देखकर आपको इतनी दया आती है कि आपके आँसू तक निकल आते हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि आपको उस कुत्ते से मोह है। आप तो उस कुत्ते को पहचानते तक नहीं।
यह सिर्फ आपका प्यार और हमदर्दी से भरा हुआ दिल ही है जो एक कुत्ते के लिए रो रहा है। मोह के प्रति हमारी धारणा गलत है। कोई दूसरा व्यक्ति शायद कुत्ते को उस हालत में देखकर आगे निकल जाता, वहाँ रुकना भी जरूरी ना समझता। इसका यह मतलब नहीं कि उसे कुत्ते से प्यार नहीं है। यह तो सिर्फ आपके नजरिए की बात है। आपके दिल में दया भाव, प्यार, हमदर्दी और सहायता करने का जज्बा होना चाहिए।
लेकिन अगर हमें अपने परिवार से मोह है तो क्या हमें उनसे मोह त्यागने की खास कोशिश करनी चाहिए, या फिर ऐसा खुद ब खुद हो जाएगा जब हम परमात्मा से जुड़ जाएँगे?
आपने कोई खास कोशिश करके अपने आप को मोह से नहीं हटाना है। आपको सिर्फ अपने अंतर में उस दिव्य धुन से जोड़ने की कोशिश करनी है। इससे अपने आप ही वैराग्य पैदा हो जाएगा। अगर आप अपने मन से लड़ते रहेंगे, मैं अपनी पत्नी से प्यार नहीं करूंगा, मैं अपने बच्चे से प्यार नहीं करूंगा, तो आप उनके प्यार में और ज्यादा फंसते चले जाएंगे। आप जितना ज्यादा अपने मन से लड़ाई करेंगे, आपका मन उतना ही उनकी ओर दौड़ेगा। लेकिन अगर आप अंतर में अपने आप को शब्द और नाम से जोड़ने की कोशिश करेंगे, तब आपका मन खुद ब खुद मोह जाल से छूट जाएगा। केवल प्रेम ही वैराग्य पैदा करता है। वैराग्य से कभी प्रेम पैदा नहीं होता।
प्रश्न तीन सौ सड़सठ, हम इतनी कोशिश करते हैं फिर भी कोई नतीजा नज़र नहीं आता, इसलिए हम अपने अंदर उस खालीपन को महसूस करते हैं जिसकी आप चर्चा करते हैं। हम अपनी हौमे को दूर करने और दुनिया का त्याग करने के लिए इतनी कोशिश करते हैं, लेकिन मेरा मन विद्रोह करता है। मैं अपने मन से कैसे निपटूं? मैं अपने मन को कैसे समझाऊं?
हम दुनिया में किस चीज का त्याग करते हैं? हमें इस दुनिया की किस चीज को छोड़ना चाहिए? आपके विचार में किस चीज को छोड़ना है? आप अपने परिवार का त्याग नहीं करते, आप अपने बच्चों को नहीं छोड़ते, आप अपनी नौकरी को नहीं छोड़ते, आप अपना घर नहीं छोड़ते, आप अपने यार दोस्तों को नहीं छोड़ते। फिर आप छोड़ते क्या हैं? क्या आप इंद्रियों के सुख छोड़ देते हैं? आप इनका सुख पारिवारिक जीवन में ही ले सकते हैं। फिर छोड़ने वाली चीज क्या है? दरअसल हम अपनी हौमे को नहीं छोड़ते। हमें अपनी हौमे से ऊपर उठना है। हमें किसी चीज को नहीं छोड़ना, बल्कि अपने मन में वैराग्य पैदा करना है। हमें लोगों के बीच रहना है, लेकिन उनके साथ मोह नहीं करना है। ऐसा तभी हो सकता है जब हम किसी ऐसी बेहतर चीज से जुड़ जाएं जो कि इंद्रियों के सुखों और दुनिया के पदार्थों से कहीं ज्यादा बेहतर हो।
जब हम किसी बेहतर चीज से जुड़ जाते हैं, तब हमारा मन अपने आप हर तरफ से हट जाता है। फिर हमें किसी चीज को छोड़ने की जरूरत नहीं रहती। जब एक लड़की किसी युवक से प्यार करने लगती है, तब वह अपने माता-पिता, भाई-बहनों को अपने आप भूल जाती है। उन्हें भूलने के लिए उसे अपनी तरफ से कोई कोशिश नहीं करनी पड़ती। इसी तरह जब हमें अंतर में उस अमृत, उस चेतन जल का स्वाद प्राप्त हो जाता है, तब हम खुद ब खुद इंद्रियों के भोगों से हट जाते हैं। फिर उनमें हमारी कोई दिलचस्पी नहीं रहती। सांसारिक मान बढ़ाई, सांसारिक पदार्थों में हमारी कोई दिलचस्पी नहीं रहती। लेकिन हमें इन सब के बीच रहना है, क्योंकि हमें अपने कर्मों की वजह से मिली जिम्मेदारियों को निभाना है। मालिक ने हमें जो भी रोल निभाने के लिए दिया है, उसे हमें निभाना ही है, लेकिन विरक्त भाव से। अगर एक शहद की मक्खी शहद की कटोरी के किनारे पर बैठती है, तो वह शहद का स्वाद भी ले लेती है और सूखे परों से उड़ भी जाती है। अगर वह शहद के बीच में जा बैठती है तो उसके पंख भारी हो जाएँगे और वह उड़ नहीं पाएगी, वह मर जाएगी। इसलिए संसार में रहते हुए, अपनी जिम्मेदारियों को निभाते हुए हमें उस मकसद को नहीं भूलना चाहिए जिसके लिए हमें यह मनुष्य जन्म बख्शा गया था। जब वह मकसद हमारी आँखों के सामने होगा तो कुदरती तौर पर ही दुनिया की चीजों में हमारी दिलचस्पी नहीं रहेगी, लेकिन हमें उनसे दूर नहीं भागना है।
प्रश्न तीन सौ अड़सठ। महाराज जी, क्या पति पत्नी का आपसी प्यार मन का भ्रम मात्र है?
इस दुनिया में कोई भी प्यार सच्चा नहीं है। यह सिर्फ अपने आप को धोखा देना है। ना कोई हमारा है, ना हम किसी के हैं। हम खुद को धोखा दे रहे हैं। लोग अपने आप को धोखा दे रहे हैं। वे एक भ्रम में जी रहे हैं कि हम एक दूसरे के हैं, हम एक दूसरे के लिए बने हैं। दरअसल हमारा संबंध केवल परमात्मा के साथ है, बाकी सिर्फ एक दूसरे के साथ कर्मों का संबंध है। यह उसी तरह है जैसे स्टेज पर एक्टर आते हैं और अपना रोल निभाते हैं। उसके बाद वे स्टेज से उतर जाते हैं और तब उनका एक दूसरे से कोई संबंध नहीं रहता। इस तरह हम सिर्फ एक नाटक में हिस्सा ले रहे हैं। अपने बच्चों, पति पत्नी और यारों दोस्तों के साथ अपना रोल निभा रहे हैं, लेकिन हम उन्हें असली समझने लगते हैं, इसलिए उनके मोह में फंस जाते हैं और यहीं से हमारी तमाम परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं।
जब हम अपने पिछले जन्मों के रिश्ते नातों को, कर्मों के अनुसार बने संबंधों को भूल गए हैं, तो हमें आज के ये रिश्ते नाते भी याद रहने वाले नहीं हैं। किसी ने हजरत ईसा से कहा, तुम्हारी माता तुम्हारे पीछे खड़ी है, शायद आपसे बात करना चाहती है। उन्होंने कहा, कौन है मेरी माता? कौन है मेरा भाई? मेरी कोई माता नहीं है, कोई भाई नहीं है। जो मेरे परमपिता की रजा में रहते हैं, वे ही मेरे असली संबंधी हैं। इस तरह ये केवल कर्मों के रिश्ते नाते हैं। जब हम उस परमपिता की रजा में रहते हैं तो उससे हमारा असली संबंध कायम हो जाता है। वही संबंध स्थायी है, शाश्वत है। जैसा कि हजरत ईसा ने कहा था, आखिर में एक ही चरवाहा होगा और एक ही बाड़ा। इस तरह जो उस बाड़े में आ जाते हैं, उनका गडरिये के इर्द गिर्द इकट्ठे हुए जीवों से पक्का रिश्ता बन जाता है।
प्रश्न तीन सौ उनहत्तर। महाराज जी, क्या आप प्यार के बारे में चर्चा जारी रखेंगे?
प्यार केवल एक ही है और वह है रूहानी प्यार। दुनियावी प्यार अपने आप को धोखा देना है। आपसी प्यार जैसा कुछ नहीं होता। यह सिर्फ खुद को धोखा देना है। कुछ वक्त के लिए इस भ्रम में रहना अच्छा है, क्योंकि तब आप अपना जीवन आसानी से बिता सकते हैं। भ्रम में रहते हुए आपके लिए जीवन गुजारना आसान हो जाता है, लेकिन असली प्यार सिर्फ रूहानी प्यार ही है।
प्रश्न 370 मोह के बंधनों और सांसारिक जिम्मेदारियों में कैसे फ़र्क किया जा सकता है?
मोह में फंसने और अपनी जिम्मेदारी निभाने में बहुत फर्क है। हमने एक नागरिक के रूप में, पति, पुत्र, भाई या दोस्त के रूप में अपने फर्ज पूरे करने हैं, लेकिन इन जिम्मेदारियों तथा लोगों में हमें इतना ज्यादा नहीं उलझना है कि जिंदगी के असली मकसद, अपनी मंजिल मकसूद और सच्चे मार्ग को ही भूल जाएं। हमें उनसे ज्यादा मोह नहीं रखना चाहिए। जब वे हमारे साथ होते हैं तब हमें उनके साथ हंसी खुशी से रहना चाहिए, परंतु जब वे हमसे दूर चले जाते हैं तो हमें उनकी याद में इतने दुखी नहीं होना चाहिए कि हमारा मन उनके साथ रहने के लिए ही तड़पने लगे। यही मोह है। हमें अपना फर्ज निभाना है। हम इससे दूर नहीं भाग सकते, लेकिन हमें अपने फर्ज बिना किसी मोह के निभाने चाहिए। लेकिन जब तक हम किसी बेहतर चीज के साथ जुड़ नहीं जाते, तब तक इस मोह से छुटकारा पाना बड़ा मुश्किल होता है। अगर आप शादी करने से पहले किसी लड़की से कहें कि वह अपने माता-पिता और सखी सहेलियों से नाता तोड़ दे, तो वह कितनी ही कोशिश क्यों ना करे, कभी कामयाब नहीं हो सकती।
लेकिन जब उसका आपसे प्यार हो जाता है तो वह अपने आप सबसे दूर हो जाती है। मन की भी यही फितरत है। जब मन अंदर में उस दिव्य धुन, उस दिव्य प्रकाश के साथ जुड़ जाता है, तब यह इंद्रियों के भोगों से अपने आप दूर हो जाता है। जब तक मन बाहरमुखी होकर इंद्रियों के भोगों की ओर दौड़ता रहता है, तब तक इसका रुख बाहर की ओर होता है। यह दुनिया के मोह में फंसा रहता है। जब मन का झुकाव अंदर की ओर हो जाता है और यह आँखों के पीछे तीसरे तिल पर आकर शब्द या नाम के साथ जुड़ जाता है, तब यह इंद्रियों के भोगों से हटने लगता है। अगर आप खुद को अंतर में शब्द के साथ जोड़कर रखें तो आप दुनिया में चाहे किसी भी तरह का काम करें, हमेशा विरक्त भाव से ही करते हैं, वरना आप हर काम दुनिया के मोह में फंसकर ही करते हैं। जब आप अंतर में शब्द के साथ जुड़ते हैं तो अपने आप दूसरी हर चीज का मोह दूर हो जाता है।
प्रश्न तीन सौ इकहत्तर। संत मत की पुस्तकों में इसी बात पर ज़ोर दिया जाता है कि इस ज़िंदगी में सिर्फ़ सदगुरु ही हमारा सच्चा मित्र है। अगर इस सच्चाई को पूरी तरह मान लें तो हम दुनिया में दूसरे लोगों से दोस्ती कैसे कर सकते हैं? भले ही उनका झुकाव रूहानियत की ओर है।
हमारा इस दुनिया में सबके साथ कर्मों के कारण संबंध है, लेकिन यह संबंध तभी तक रहता है जब तक हम इस देह में रहते हैं। शरीर का साथ छूट जाने के बाद इस दुनिया की कोई भी चीज हमारे साथ नहीं जाएगी। हमें सब कुछ यहीं छोड़ देना होगा। मैं अक्सर नाटक की मिसाल देता हूँ। हर कलाकार स्टेज पर आकर अपना रोल निभाता है। वह एक पति का, पत्नी का या बच्चे का पार्ट अदा करता है, लेकिन पार्ट अदा करने के बाद जब वह स्टेज से उतरता है, तब उसका दूसरे कलाकार के साथ कोई रिश्ता नहीं रहता। इसी तरह हमारा भी एक दूसरे के साथ कोई असली रिश्ता नहीं है। यह सब कर्मों का लेन देन है। हमें सिर्फ कर्मों का हिसाब चुकाने के लिए ही किसी न किसी रूप में यहाँ इकट्ठा कर दिया जाता है। आपने बाइबल में पढ़ा ही है कि जब हजरत ईसा की माँ उनके पीछे खड़ी थी तो किसी ने उनसे कहा, तुम्हारी माता उधर खड़ी है और तुमसे बात करना चाहती है। और उन्होंने कहा, कैसी माँ और कैसा भाई? मेरी कोई माँ नहीं है, मेरा कोई भाई नहीं है, मेरे कोई रिश्तेदार नहीं है। जो मेरे परमपिता की रजा में रहते हैं वे ही मेरे असली संबंधी हैं।
इस प्रकार हमारा असली रिश्ता तो उनसे ही है जो उस दिव्य धुन की डोर से, शब्द की डोर से, नाम या शब्द की डोर से इकट्ठे बंधे हुए हैं। हमारा असली रिश्ता वही है क्योंकि अंत में एक ही गडरिया और एक ही बाड़ा होगा। ये सांसारिक संबंध सिर्फ कर्मों का हिसाब चुकाने के लिए हैं। हम सब माँ के रूप में, बाप के रूप में और बच्चों के रूप में जन्म लेकर दुनिया की स्टेज पर अपना अपना पार्ट अदा करने के लिए आते हैं। लेकिन जब हम दुनिया से चले जाते हैं तो हमारा किसी से कोई रिश्ता नहीं होता। इसलिए हमारा असली रिश्ता केवल सदगुरु से है, क्योंकि सदगुरु वापस जाकर परमपिता में समा जाते हैं। जब हमारा भी सदगुरु से प्यार हो जाता है, फिर उनके जरिए हम भी परमात्मा में समा जाते हैं। अंत में जैसा कि हजरत ईसा ने फरमाया है, तुम मुझमें समाये हो और मैं परमपिता में समाया हूं, इसलिए तुम भी परमपिता में हो। यही सच्चा रिश्ता है। जब हम उस परम आनंद में, उस परमात्मा में समाकर एक रूप हो जाते हैं, ये दुनियावी रिश्ते तो सिर्फ कर्मों का हिसाब किताब चुकाने के लिए ही हैं।
प्रश्न तीन सौ बहत्तर। महाराज जी, यह कहा जाता है कि अगर हम शादीशुदा हैं तो इस जन्म में परमात्मा से मिलाप नहीं कर पाएँगे।
मेरे ख्याल में मैंने तो ऐसा कहीं नहीं पढ़ा, किसी भी पुस्तक में ऐसा नहीं पढ़ा कि शादीशुदा लोग इस मार्ग में कोई तरक्की नहीं कर पाते।
मेरा भी यही विचार था। इस बात पर हम लोगों में चर्चा हुई थी और चर्चा का विषय यही था कि जब तक प्रारब्ध कर्म बाकी हैं, उनको भुगते बिना हम अपने अंतर में नहीं जा सकते।
आपको यह कैसे पता लग सकता है कि अभी कौन-कौन से और ऐसे कर्म हैं जिनका भुगतान होना बाकी है? मेरे विचार से शादी से कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें मोह ही दुनिया में खींचकर वापस लाता है और मैं समझता हूं कि शादी के रिश्ते में मोह के बजाय फर्ज और जिम्मेदारी का एहसास ज्यादा होता है। शादी के बाद शुरू-शुरू में जो लगाव हमें महसूस होता है, देर सवेर हमें मालूम हो जाता है कि दरअसल यह लगाव नहीं है, बल्कि स्वार्थ का संबंध है। और जब हमें इस बात का एहसास हो जाता है तो मेरे ख्याल में फिर हमें कोई भी यहाँ बांध कर नहीं रख सकता। अगर हमें अपने कर्तव्य का ज्ञान हो जाए तो हम पति, पत्नी, पुत्र, भाई और दूसरे किसी भी रिश्ते के रूप में अपनी जिम्मेदारी बेहतर ढंग से निभा सकते हैं। फिर उनके साथ रहते हुए भी उनसे हमारा मोह नहीं रहता। तब हमारा लगाव किसी बेहतर चीज के साथ हो जाता है। असल बात यही है।
जब हम बुलडोजर के साथ बंधे हों और साथ ही हमने कुत्ते को जंजीर से पकड़ा हुआ हो, तो कुत्ता हमें पीछे की ओर नहीं खींच सकता। अगर हम कुत्ते की जंजीर को हाथ में पकड़े रखें, तब अगर हम भूल भी जाएँ कि हम बुलडोजर के साथ बंधे हैं, फिर भी कुत्ता हमें पीछे नहीं खींच सकता, बल्कि बुलडोजर हमें खींच ले जाएगा और कुत्ता भी हमारे साथ खींचा चला जाएगा। इस तरह जब हम उस दिव्य धुन, उस शब्द के साथ अंतर में जुड़ जाते हैं, तो संसार में रहते हुए भी, यहाँ अपनी जिम्मेदारियाँ निभाते हुए भी हम इसके मोह में नहीं फंसते। हम समझते हैं कि दुनिया के लोगों ने हाथों में जंजीरें पकड़ रखी हैं और वे हमें खींच रहे हैं, पर शब्द के खिंचाव के मुकाबले में वे इतने कमजोर होते हैं कि हमें अपनी ओर खींचने के बजाय वे खुद उन्हीं जंजीरों के द्वारा हमारी ओर खींचे चले आते हैं। इसलिए अगर हम संतमत के उसूलों के मुताबिक जी रहे हैं तो ये जिम्मेदारियाँ हमें परेशान नहीं करती, ये हमें प्रभावित नहीं कर पाती। शरीर के मुकाबले में मन की अहमियत कहीं ज्यादा है, इसलिए हमें अपना फर्ज अदा करना चाहिए और मन को शब्द में लगाए रखना चाहिए। हम जानते हैं कि अधिकांश संतों ने विवाहित जीवन गुजारा है। वे परिवार के साथ रहते थे और गृहस्थ थे। शादी के कुछ फायदे भी होते हैं, क्योंकि कुछ खास इच्छाओं को ज्यादा दबाना नहीं पड़ता और ना ही उनकी ओर बहुत अधिक ध्यान रहता है। वे इच्छाएँ आती जाती रहती हैं, वरना उनके कारण तनाव महसूस हो सकता है और वे हमें नीचे की ओर खींच सकती हैं, जिसका हमें एहसास ही नहीं हो पाता। इसलिए मनुष्य के स्वभाव की दृष्टि से यही बेहतर है कि विवाहित जीवन जिया जाए, गृहस्थ को अपनाया जाए, ईमानदारी से गृहस्थ जीवन जिया जाए और अपने फर्ज भी पूरे किए जाएँ। दरअसल दुनिया में हम किसी चीज को छोड़ नहीं पाते। हम सोच लेते हैं कि हमने संसार से किनारा कर लिया है, पर असल में हम इस संसार से ऊपर ही नहीं उठ पाते। चाहे हम घर बार छोड़कर जंगलों में चले जाएँ, चाहे मंदिरों में आश्रय ले लें या गिरजाघरों में चले जाएँ, तो भी क्या हम कुछ छोड़ पाते हैं? हमें तन ढकने के लिए कपड़ों की जरूरत है, हमें पेट भरने के लिए भोजन की जरूरत है, हमें सिर के ऊपर छत की जरूरत है, और ये सब चीजें हमें हासिल करनी ही पड़ती हैं। वहाँ जाकर भी हमें इन चीजों की जरूरत तो पड़ती ही है। हमसे छूटती कौन सी चीज है?
ये तो मनुष्य की स्वाभाविक जरूरतें हैं जिनसे बचा नहीं जा सकता, लेकिन हमें इनका दास नहीं बनना है। हमें अपना फर्ज निभाना चाहिए और साथ ही अपने असली फर्ज पर पूरा पूरा ध्यान देना चाहिए। हमें उस खास फर्ज को नहीं भूलना है जिसके लिए हमें मनुष्य शरीर मिला है। अगर हम उस मंजिल को, मनुष्य जीवन के उस मकसद को हमेशा आंखों के सामने रखें और उसी के मुताबिक अपनी रहनी बनाएं, तो अन्य बातों का हम पर कोई असर नहीं होगा।
प्रश्न तीन सौ तिहत्तर। महाराज जी, किसी के सत्संगी होने से उसके परिवार और संबंधियों पर क्या प्रभाव पड़ता है?
हमारा मोह ही हमें खींचकर दुनिया में वापस लाता है। अगर इस दुनिया के शक्लों पदार्थों से हमारा मोह है तो हम इस संसार से बंधे हुए हैं। इस तरह हम दुनिया में अपनी जड़ें मजबूत कर लेते हैं और मोह के ये बंधन हमें वापस दुनिया में ले आते हैं। अगर किसी सत्संगी को शब्द से प्यार है, सदगुरु से प्यार है, तो अपने आप ही दुनिया के मोह के बजाय उसके अंदर सदगुरु के प्यार की कहीं ज्यादा कशिश होगी। उसने खुद को दुनिया से, अपने रिश्तेदारों से उपराम करके सदगुरु के साथ, शब्द के साथ, कुल मालिक के साथ जोड़ लिया है और इसी वजह से वह परमात्मा की ओर खिंचा चला जा रहा है। सत्संगी के रिश्तेदारों और जान पहचान वालों को उससे लगाव होता है। सत्संगी के प्यार में बंधे वे भी उसकी तरफ खिंचे चले आएंगे और परमात्मा के प्रेम में बंधा वह सत्संगी परमात्मा की ओर खिंचा चला जाएगा। इस तरह जिन लोगों को आपसे प्यार होगा उनको भी इस तरह से सहायता मिल जाएगी, क्योंकि अंत में उनको भी उस स्थान पर पहुंचने के लिए जहां आप पहुंचे हैं इसी मार्ग पर आना पड़ेगा। दूसरी ओर अगर आपका प्यार शब्द, सदगुरु या परमात्मा के बजाय उन लोगों से है तो आप उनके मोह में बंधे उनकी ओर खिंचे चले जाएंगे। जब हम एक बुलडोजर के साथ बंधे हों और एक कुत्ता हमारे साथ बंधा हुआ है तो वह कुत्ता हमें अपनी ओर नहीं खींच सकता, वह हमारे साथ खींचा चला जाएगा। इस तरह उसे हमारे बुलडोजर के साथ बंधे होने से फायदा हो जाएगा। दरअसल फर्क इस बात से पड़ता है कि मोह कितना गहरा है। रिश्तेदारों का आपके साथ प्यार उनकी सहायता करेगा, क्योंकि आप एक ऐसी शक्ति के साथ बंधे हुए हैं जिसका रुख ऊपर की ओर है। लेकिन अगर आप उनके मोह में फंसे रहेंगे तो इससे ना आपको फायदा होगा ना उनको।
बुलडोजर क्या है?
सदगुरु, शब्द, वर्ड या नाम ही बुलडोजर है।
प्रश्न तीन सौ चौहत्तर।
एक किताब में ऐसा लिखा है कि सदगुरु सत्संगियों की पिछली आठ पीढ़ियों तक के सगे संबंधियों की मदद करते हैं। हमें नामदान मिलने से हमारी पिछली आठवीं पीढ़ी पर कैसे प्रभाव पड़ता है? क्या मोह के कारण ऐसा होता है?
सवाल आठ पीढ़ियों का नहीं है। हज़रत ईसा ने कहा था, अगर तुम इस संसार में खजाना जमा करोगे तो वापस इस संसार में आओगे। अगर स्वर्ग में खजाना जमा करोगे तो स्वर्ग में जाओगे, क्योंकि तुम वहीं जाओगे जहाँ तुम्हारा मन होगा, जहाँ तुम्हारा मोह होगा। इस तरह हमें हमारे मोह के बंधन अपने स्तर पर खींच लाते हैं। अब अगर आप अपने अंतर में उस धुन या दिव्य शब्द के साथ जुड़े हुए हैं तो यह नाम आपको खींचकर अपने स्तर पर ले जाएगा। और जो लोग आपसे प्यार करते हैं, वे भी आपके साथ उस पवित्र नाम की ओर खींचे चले जाएँगे। लेकिन अगर आप उस नाम से जुड़े होने के बजाय रिश्तेदारों या यारों दोस्तों के मोह में फंसे हुए हैं तो वे आपको खींचकर नीचे अपने स्तर पर ले जाएँगे। अगर आप किसी ऊँची शक्ति से जुड़े हैं तो आप उन सबको जो आपसे प्यार करते हैं खींचकर उसी ऊँचे स्तर पर ले जाएँगे। मिसाल के तौर पर, अगर आप एक बुलडोजर से बंधे हैं तो वह आपको खींच लेगा। लेकिन अगर आप बुलडोजर के साथ नहीं बंधे हैं, बल्कि एक कुत्ते को जंजीर से पकड़े हुए हैं तो कुत्ता आपको अपनी ओर खींच सकता है। इसलिए अगर आप अपने संबंधियों की मदद करना चाहते हैं तो पहले आपको अपनी मदद करनी होगी। अपने आप को सबसे विरक्त करके उस पवित्र शब्द के साथ जुड़ना होगा। जब आप उस शब्द धुन के साथ जुड़ जाएँगे, तब जो भी संबंधी आपसे मोह के कारण बंधे हैं, वे भी आपके प्यार में उसी ओर खींचे चले आएँगे। तुम्हारा प्यार उनके साथ होने के बजाय शब्द के साथ होता है। आखिर में वे भी आपसे प्रेम भाव रखने के कारण अपना रास्ता ढूंढ लेंगे। यही सारे सिद्धांत का निचोड़ है। सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि लोगों का मोह किसके साथ है और उनका आपसी लगाव कितना गहरा है। एक रेल के इंजन के साथ कई डिब्बे जुड़े होते हैं, लेकिन हर डिब्बा जो इंजन के साथ जुड़ा हुआ है, बाकी सब डिब्बों को भी खींच लेता है। इसी तरह अगर आप इंजन यानी शब्द के साथ जुड़े हुए हैं और आपके रिश्तेदार आपके साथ जुड़े हुए हैं तो आपके साथ वे भी खींच लिए जाएँगे।
लेकिन अगर आप इंजन के साथ ना जुड़े होकर केवल डिब्बों के साथ जुड़े हो तो आप सब जहाँ हैं वहीं के वहीं रह जाएँगे। फिर आपको खींचने वाला कोई नहीं होगा। आप उन खड़े डिब्बों के साथ ही खड़े रह जाएँगे। इस तरह आपने जो कुछ भी पुस्तक में पढ़ा है उसका यही अर्थ है।
प्रश्न 375 क्या हमारे सत्संगी होने से हमारे परिवार या रिश्तेदारों को फ़ायदा पहुँचता है?
एक तरह से उनको भी फायदा होता है। अगर सत्संगी अंतर में नाम से जुड़ा हुआ हो तो वह अपने आप को मन और माया के देश के पार ले जा सकता है। और अगर उसके किसी रिश्तेदार का उससे प्यार है तो वह भी उसके प्यार में बंधा उसकी ओर खिंचा चला जाएगा। इस तरह उसकी भी मदद हो जाएगी। लेकिन अगर सत्संगी को अपने उस रिश्तेदार से मोह है और वह अंदर शब्द से नहीं जुड़ा तो वह रिश्तेदार उसको खींचकर अपने स्तर पर भी ला सकता है। हजरत ईसा ने फरमाया है कि हम वहीं जाते हैं जहाँ हमारा दिल होता है, अर्थात जहाँ आसा तहां बासा। अगर हम अपने रिश्तेदारों या यार दोस्तों की मदद करना चाहते हैं तो पहले हमें अपनी मदद आप करनी होगी। जब हम खुद अंदर शब्द के साथ जुड़कर अपनी मदद कर लेते हैं, तब हमारे संबंधियों की भी अपने आप मदद हो जाती है।
यदि दोनों यानी पति और पत्नी सत्संगी हों तो?
अगर दोनों को ही सदगुरु से प्यार है तो बहुत अच्छी बात है। अंत में दोनों में ही वैराग्य की भावना आ जाएगी। लेकिन हजरत ईसा ने कहा है, कोई भी दो मालिकों की सेवा नहीं कर सकता। तुम्हारा प्यार या तो परमात्मा के साथ हो सकता है या फिर मन से। जब तक हम आँखों के केंद्र से नीचे रहते हैं, तब तक हम एक दूसरे के मोह में बंधे रहते हैं। जब हम आँखों के केंद्र से ऊपर होते हैं तो अंदर नाम के साथ जुड़ जाते हैं। तब हमारा आपसी मोह खत्म हो जाता है। तब हम पति पत्नी के तौर पर सिर्फ अपना अपना फर्ज पूरा करते हैं। इस तरह मोह के वे बंधन अपने आप ढीले हो जाते हैं। जब आप अंतर में शब्द धुन के साथ जुड़ जाते हैं, जब वह अवस्था आ जाती है, तब आप एक दूसरे के मोह में फंसे बगैर अपना अपना फर्ज पूरा करते हैं। फिर आप एक बेहतर पत्नी, एक बेहतर पति बन जाते हैं।